हवाई जहाज के इंजन पर मुर्गे क्यों फेंके जाते हैं? इसका कारण है हवाई जहाज की सेफ्टी दरसल जब हवाई जहाज उडान भरते हैं तो पक्षियों का हवाई जहाज से टक्रा जाना सबसे बड़ी समस्या में से एक है. यह अधिकतर तभी होता है, जब हवाई जहाज रनवे से उडान भरते हैं या फिर उतरते हैं. पक्षियों के टक्राने से इंजन को नुकसान हो सकता है और बड़ी दुरघटना भी ही सकती है. इन्ही सुरक्षा कारणों के कारण हवाई जहास निर्माता कमपनिया इंजन की सेफटी सुनिष्चित करने के लिए और ये जाचने के लिए की पक्षी टकराने पर कितना नुकसान पहुचा सकते हैं इंजन पर नकली पक्षी या कई बार मरे हुए मुर्गे फैंके जाते हैं ज्यादातर यात्री विमाग 800 से लेकर 900 किलोमिटर घंटा की स्पीड से उरते हैं तो इस स्पीड पर पक्षी के टकराव के इफेट को देखने के लिए एक मशीन काम में ली जाती है जिसे चिकन गन कहा जाता है इसमें डालकर मुर्गों को इंजन पर फैंका जाता है इसके अलावा आजकल हवाई जहास से पक्षियों को दूर रखने के लिए एर्पोर्ट के आसपास के पेड़ काट दिये जाते हैं ताकि पक्षी एर्पोर्ट के पास ना आए और gun firing का भी उपियोग किया जाता है अगर इस वीडियो से कुछ नया जाना हो तो हमारे इस YouTube चैनल Factor प्रदीप को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद